Hello friends, SAJIRITA के नए से ब्लॉग में आपका स्वागत है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रीता। फ्रेंड्स, आप लोग सब कैसे हो? मैं तो यहाँ ठीक हूँ फ्रेंड्स। सुबह सुबह मैं Morning Routine शुरू कर दी हूँ। आलू और परवल की सब्ज़ी बना रही हूँ। फ्रेंड्स, ये जो वेज वाली सब्ज़ी होती है, मैं इसको जीरा और अदरक और हरी मिर्ची के साथ में बनाती हूँ। इसमें किसी तरह का लाल मिर्ची या फिर प्याज, लहसुन इसका इस्तेमाल नहीं करती हूँ, क्योंकि ये मेरे घर में सभी लहसुन प्याज की सब्ज़ी जो है वो ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं। कुछ कुछ सब्जियों में डाला करती हूँ, लेकिन रेगुलर नहीं बनाती हूँ। तो मैंने ककरोल को भूंजा हुआ है और करेला भूंजा हुआ है और यहाँ पर मैंने ईशा और ईशा के पापा का लंच मैंने तैयार कर लिया है, ब्रेकफास्ट भी तैयार कर लिया है। मैंने बनाया है फ़िश करी और साथ में बनाया हुआ है दाल भी बनी हुई है उड़द वाली और मैंने आलू परवल तो पहले ही बता दिया है। ये तीनों ही सब्ज़ी मैंने बनाए हुए हैं। और फ्रेंड्स, मौका मिलते ही मैं छत पर चली गई दोपहर में और दोपहर से आजकल लगभग तीन चार दिनों से छत की ज़ोरदार की मेहनत कर रही हूँ मैं। और छत में बहुत सारे जंगल से हो गए हैं, ये सबको मैंने साफ़ किया है धीरे धीरे करके। फ्रेंड्स, मैंने वैसे भी पहले भी बताया हुआ है कि हमारे घर के पीछे में देखिए ये जो सुपारी है, नारियल है, महोगनी है और जो बहुत सारे जो प्लांट्स रखे हैं, बड़े-बड़े जो ट्रीज़ हैं, ये सब जो हैं और इनके ऊपर में स्नेक जो है घुमा फिरा करती हैं, सो घर के अंदर भी आ जाती है, रूफटॉप पे भी आ जाते हैं। तो यही मुश्किल रहता है, साफ़ करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। लेकिन क्या है फ्रेंड्स, इतनी बारिश हो रही थी तो मैंने बोला कि बारिश कंप्लीट एक बार हो जाए, रुक जाए, उसके बाद ही साफ़ करूँगी। तो जैसे अभी तीन चार दिनों से बारिश नहीं हो रही है, मुझे लग रहा है अभी कि बारिश नहीं होगी, लेकिन फोरकास्ट में भी मैंने सुना है कि बारिश नहीं होगी है, तो इसलिए मैंने ये सब काम झटापट शुरू कर लिया है जल्दी जल्दी से। और थोड़ा थोड़ा करके लगभग सात आठ दिनों में हो जाएँगे, दुर्गा पूजा तक ये सब कंप्लीट हो जाएगा छत का काम और फिर से रीअरेंज करना शुरू कर दूँगी। तो मुझे तो ये सब प्लांट बहुत पसंद है, लेकिन क्या करूँ फ्रेंड्स, अभी इतना हाथ में जो प्रॉब्लम आया था टूटने के बाद से मुझे थोड़ा सा डर होने लग गया है। छत पे पेड़ पौधों के साथ रहना मुझे पहले से ही पसंद है, अभी भी बहुत पसंद है। लेकिन फ्रेंड्स, एक तो हाथ का ये प्रॉब्लम है, तहाँ ऊपर से इतनी धूप है और धूप में पूरा स्किन जल जाता है। हालाँकि मेरे को पहले भी डॉक्टर ने बताया हुआ था कि धूप में बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में मत निकलिए, स्किन एलर्जी की वजह से मैं धूप में नहीं जा रही थी। और इस बार तो मैं पॉम पॉम जिसको चमेली बोलते हैं वो तो मैंने लगाया ही नहीं है, पूरे बारिश में ख़राब हो गए। मेरे पिछले बार मैंने साठ गमले लगाए हुए थे, लेकिन इस बार तो मैंने कुछ भी नहीं लगाए हैं। देखते क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर तो अभी मौसम भी ठीक नहीं है, पता नहीं चल रहा है। और इतनी उमस गर्मी, वापस से बारिश आएगी तो पेड़ पौधे ख़राब हो जाएँगे, क्योंकि मेरे छत के ऊपर शेड नहीं है। आ, तो जैसे भी हो ये सब काम कंप्लीट हो गया। पेड़ पौधे पे पानी डालने के बाद थोड़ा गई थी गंगा घाट में तो वहीं थोड़ा गंगा जल लेने के लिए भी गए थे और शाम को लौटने के बाद में मैं परवल भूंजी और उड़द की जो दाल थी मॉर्निंग वाली वही और उसके बाद में आलू की भुंजिया बना ली। और साथ में ईशा ऑफ़िस से आते वक्त चिकन रोस्ट लेके आई थी दो पीस, वो और अपने और पापा के लिए लेके आई थी। तो उसी में रात का जो है हम लोगों का डिनर हो चुका था। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर अच्छा लगे तो मुझे ज़रूर से सुझाव दीजिएगा। तो फ्रेंड्स बाय आज के लिए।